Hello everyone, very good morning. कैसे हैं सब लोग? तो I am your mathematics coach Manish Kumar Suman. आप सबका स्वागत है हमारे JEE NEET Adda 247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। बालक, आप लोगों को ग्राफ में बहुत समस्या हो रही थी। आप कह रहे हैं कि ग्राफ सीखना है, तो हमने भी बोला था कि ठीक है, ऐसा करते हैं कि ग्राफ के बारे में कुछ सीख लेते हैं, लेकिन एक ही लेक्चर में सारी चीज़ें कवर हो जाएगी ऐसा नहीं। अगर ऐसा कर दिया हमने तो फिर आपको समझ में नहीं आएगा और कॉन्फिडेंस नहीं आ पाएगा। तो हम लोग क्या कोशिश करेंगे कि धीरे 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 बेसिक से लेकर के किन किन बातों का मतलब ख्याल रखना चाहिए, क्वेश्चन को बनाने की कोशिश करेंगे, कैसे ग्राफ प्लॉट करने चाहिए, और सबसे बड़ी बात है ग्राफ बनाने के बाद उसका इस्तेमाल। तो इस्तेमाल तो बहुत आगे पहुंच गए, फिलहाल हम लोग ग्राफ बनाने की कोशिश करेंगे। तो there are few points which we should keep in our mind while drawing the rough sketch of any function. किसी भी फंक्शन का ग्राफ बनाने के पहले तो आप कुछ बातों का ख्याल रखेंगे, ठीक है। चलिए एक एक करके हम लोग बात करते हैं। So it's like graph graph खेलें, क्या है, आओ ग्राफ से खेलें, ग्राफ से खेलें, ठीक है, ग्राफ ग्राफ खेलें। ऐसे हम सवाल सवाल खेलते हैं, लेकिन आज ग्राफ ग्राफ खेलेंगे। देखिए इसमें फिर से एक बात दिमाग में हम डालना चाहेंगे कि डोमेन आपको समझ में आना चाहिए कि किन पॉइंट्स पे ये डिफाइन हो रहा है। एंड एज we discussed कि we will schedule a different class, एक अलग शेड्यूल होगा जिसमें हम लोग बात करेंगे डोमेन और रेंज, सिर्फ डोमेन और रेंज की। आपको याद है ना, मैंने तीन चीजें आपको बोला था, डोमेन, रेंज और ग्राफ। तो ग्राफ आज देख रहे हैं, ग्राफ के क्लासेस चलते रहेंगे तब तक जब तक आपको कॉन्फिडेंस पूरा आ न जाए अच्छी तरीके से। हमारी हर संभव प्रयास है कि किसी चीज को आकर के ये छू करके चले जाना, ऐसा नहीं है। जब तक आपके दिमाग में फुट मतलब वो प्रिंट हो करके बैठ ना जाए कि हाँ अब हमें पता है कि इसको कैसे करना है, कैसे इस्तेमाल करना है। सुप्रभात शिवम बाबू, एक बार अपने अपने ग्रुप में शेयर कर दीजिए, सेशन को लाइक कर दीजिए। शानदार तरीके से आज का सेशन हम लोग देखने वाले हैं। तो डोमेन और रेंज को बाद में देखेंगे, फिलहाल हम ये बताना चाहते हैं कि डोमेन की भी भूमिका होगी ग्राफ को प्लॉट करने में, मतलब किस क्षेत्र में, किस रीजन में ग्राफ बनना है ये भी पता होना पड़ेगा। दूसरी बात है कि आप इंटरसेप्ट देखिए, इंटरसेप्ट का मतलब है यहां पर एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट से, मतलब एक्स एक्सिस को कहां कट करता है, वाई एक्सिस को कहां कट करता है। तो एक्स को कट करने के लिए वाई को जीरो कर दो, वाई को कट करने के लिए एक्स को जीरो कर दो। इन बातों का आप ख्याल रखेंगे।
तीसरी बात है, तीसरी बात है सिमेट्रिसिटी। देखिए अभी हम मोटा मोटी लिख रहे हैं, मोटा मोटी मतलब बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिसको ध्यान में रखना है, लेकिन आज अभी जो हम लिख रहे हैं वो सिर्फ उन्हीं पॉइंट्स को लिख रहे हैं जिनको जरूर याद रखिए। मतलब पहले हम लोग उस पर कॉन्फिडेंस बनाए, पहले उस पर कमांड करें, फिर बाकी बातों को देखते रहेंगे, है ना। सिमेट्रिसिटी आप देख सकते हैं, पीरियोडिसिटी आप देख सकते हैं, पीरियोडिसिटी मतलब ग्राफ पीरियोडिक है कि नहीं है, ग्राफ पीरियोडिक है कि नहीं है, मोटा मोटी। वैसे देखने के लिए तो इसमें देखा जा सकता है एसिम्प्टोट। एसिम्प्टोट का मतलब होता है, एसिम्प्टोट इज सिंपल सा कह सकते हो, वैसा लाइन जो ग्राफ को इन्फिनिटी पे जाके टच करने की कोशिश करता है, टच नहीं करता मतलब it is the distance between the curve and the line will be approaching towards zero as the point along the curve will move towards infinity. जैसे जैसे पॉइंट इन्फिनिटी की ओर जाएगा वैसे वैसे कर्व उस लाइन को टच करने की कोशिश करेगा। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल जैसे आप y is equal to one by x का ग्राफ बनाते हैं, y is equal to one by x का ग्राफ बनाते हैं, तो ये आपका ऐसे होता है, ये आपका ऐसे होता है। तो ये जो y एक्सिस है, ये जो x एक्सिस है, ये एसिम्प्टोट्स है। ये क्या है, ये जो लाइन है जैसे जैसे कर्व आगे बढ़ रहा है इन्फिनिटी की ओर, ये लाइन क्या कर रहा है, टच करने की कोशिश करना, मतलब पैरेलल हो जा रहा है। तो ये आप कह सकते हैं y is equal to one by x का जो ग्राफ है, इस ग्राफ में x एक्सिस और y एक्सिस आपका क्या है, टेंजेंट के रूप में दिख रहा है। तो इसको आप क्या कह सकते हैं, इसको आप कह सकते हैं एसिम्प्टोट्स। इसको आप क्या कह सकते हैं, एसिम्प्टोट्स। ठीक है, ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिसको आप ध्यान में जरूर रखिए, लेकिन आप इन सारे पॉइंट्स में इसको कभी मत भूलिएगा, और वो है एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव, मतलब मोनोटोनिसिटी। मोनोटोनिसिटी इसका इस्तेमाल सबसे ज्यादा खतरनाक तरीके से होगा, सबसे ज्यादा खतरनाक तरीके से होगा। This will play an important role while drawing the rough sketch of any function. मतलब एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव का बहुत खासा इस्तेमाल होता है, एकदम प्रिंट होते रहना चाहिए, दिमाग में प्रिंट होते रहना चाहिए, मतलब यहां से जाए और दिमाग में छपते जाए, इस तरीके से आराम से छोड़े हुए हैं, देखते रहिए। हाँ, शेयर में कमी नहीं होना चाहिए। आज पूरा ग्राफ होगा, जहां तक आप संभाल पाएंगे वहां तक होगा, पूरा का हमको नहीं पता, लेकिन जहां तक संभाल पाएंगे। और अगर आप जानना ही चाहते हैं कि सर पूरा होगा, नहीं, पूरा नहीं होगा, हम करेंगे ही नहीं पूरा। एक ही दिन में अगर बता दिया तो फिर से आप वहीं खड़े हो जाओगे जहां पर थे। तो आज कोशिश करेंगे कि बहुत अच्छे से ओवरव्यू दे दें, प्रैक्टिस भी करेंगे, और उसका एप्लीकेशन पार्ट और टफर पार्ट जो होता है, टफर सेक्शन जहां से बहुत ज्यादा आपको कठिनाई होती है, जहां से आपको डर लगना शुरू होता है, उस डर को भगाने के लिए एक और सेशन होगा, मोनोटोनिसिटी। और एक और पॉइंट है जिसको कहते हैं कॉन्केविटी।
कॉन्केविटी मतलब convex, concave down, convex up, इस तरीके की जो बात होती है उसको कॉन्केविटी कहते हैं। मतलब ये डिसाइड होता है d two y by d x square से, ये डिसाइड होता है d two y by d x square से, और ये डिसाइड होता है d y by d x से, ये डिसाइड होता है d y by d x से। तो d y by d x का और d two y by d x का, डी एक्स स्क्वायर का इस्तेमाल, दोनों का आपको इस्तेमाल करना होगा। गुड मॉर्निंग आनंद जी। अच्छा आनंद जेई, बहुत बढ़िया, शानदार। कोई दिक्कत, कोई परेशानी हो, किसी प्रकार की समस्या हो तो बताएं। आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए क्या? आगे बढ़ा जाए? Are you ready? Clear है इतनी सारी बातें? मतलब जो जो बच्चे परेशान थे, जिन दोस्तों को दिक्कत हो रही थी कि ग्राफ कैसे सीखना है, ग्राफ में मतलब कैसे इसको बनाना है, कमांड कैसे करना है, तो उन बच्चों को आप जोड़ दीजिए, शेयर कर दीजिए सेशन को, और लाइक करना ना भूलेंगे। और if you are new to our channel then do subscribe it, because we are running a show of 45 days crash course which is very very helpful for upcoming JEE Mains exam 2022। ठीक, चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार। देखिए कुछ स्टैंडर्ड फंक्शंस होते हैं जो कुछ स्टैंडर्ड ग्राफ है। एक्चुअली में देखा जाए तो सबसे पहले आप बेसिक बात समझो। हमने हमेशा बताया है कि जब कभी भी बहुत बड़ी समस्याएं आपके पास हैं तो उन समस्याओं को आप छोटी-छोटी समस्या में तोड़ दीजिए। मतलब ग्राफ है क्या, तो ग्राफ इज ऑल अबाउट, जैसे आप लिखते हैं y is equal to f of x, graph is all about the collection of points. आप क्या करते हैं, बचपन में सिखाया गया, बचपन के प्यार को भूल नहीं जाना रे, तो वैसे ही यहाँ भी है, बचपन की बातों को नहीं भूलना है। X और y, यहाँ x रखोगे कुछ y आएगा, फिर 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 x रखोगे कुछ y आएगा, and in such a way you will get so many points on the curve, and free hand से आप जोड़ देंगे तो उसको ग्राफ करते हैं। ये सबसे बच्चा वाला बात है, एकदम बचपन से ये हम लोग जानते हैं, ठीक है, बच्चा वाला बात। तो बच्चों की बातें, बच्चों की बातें हैं तो बचपन से आप भूले नहीं होंगे। जैसे आपको देखा जाए y is equal to mod x का ग्राफ, ये स्टैंडर्ड फंक्शन है तो स्टैंडर्ड फंक्शन का ग्राफ भी याद रहना चाहिए। तो आप इसका ग्राफ कैसे बनाते हैं, आज बच्चों को रटा हुआ है, रटा हुआ है, लेकिन आप देखिए x पावर जीरो रखेंगे तो y भी जीरो आएगा, x पावर वन रखेंगे तो y भी वन आएगा, x पावर टू रखेंगे y भी टू आएगा, और इसको जोड़ देंगे। X पावर माइनस वन रखेंगे तो y माइनस वन का मॉडुलस वन आता है, माइनस वन पे भी वन आएगा, माइनस टू पे भी टू आएगा, और इसको जोड़ देंगे। So this is the graph of y is equal to mod x. समझते जाइएगा बेसिक से, एकदम पूरे बेसिक से पूरा समझिएगा।
ठीक है <coughs> ठीक है, बचपन का फार्मूला भूल नहीं जाना रे, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। वी शेप होता है, बिल्कुल सही बोले हैं, एकदम वी शेप होता है। ये 45 डिग्री है और ये 45 डिग्री है। मैं यहां पर इस ग्राफ को बताने की कोशिश नहीं कर रहा था, मैं बताने की कोशिश कर रहा था जब कभी भी आपको चीजें समझ में ना आए वहां पर आप बेसिक कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करें। और बेसिक कॉन्सेप्ट ये कहता है कि आप कोई इनपुट रखोगे तो आउटपुट आएगा, इनपुट रखोगे तो आउटपुट आएगा, इनपुट रखोगे तो आउटपुट आएगा, और इस तरीके से ग्राफ आपका बन जाएगा। आपको एक ग्राफ मैंने ऐसा लिया जिसके बारे में आपको जानकारी है, आपको दिखा कि हमने ये लिया है और आपको समझ में भी आया। यस, बेशक बेशक, एक बार अपने अपने सारे ग्रुप में शेयर कर देंगे भाई लोग, सारे ग्रुप में शेयर कर देंगे, जोड़ दीजिए। जो भी बच्चे नहीं जुड़े हैं फटाफट से उन्हें बता दीजिए कि सेशन स्टार्ट हो चुका है और वो लोग सीख सकते हैं। अब यहां पर मैं एक बार आपको होमवर्क देना चाहूंगा, होमवर्क कह रहे हैं अभी के लिए देना चाहूंगा, बनाइए फटाफट और उसके बाद थोड़ा सा समय लेकर के हम बताएंगे कैसे बनाते हैं आप। पहले आप इसको लीजिए, पहले आप इसको ग्राफ को लीजिए और आप सारे बच्चे एकदम बेसिक से, अभी जो मैंने छोटी सी बात कही है उस बात के आधार पे y square is equal to x cube, मैं देखना चाहता हूं कितने बच्चे इसका ग्राफ बना पाते हैं। Y square is equal to x cube. <laughs> नहीं, मैथ्स मेरी जाने मन, बचपन का फॉर्मूला भूल नहीं जाना रे, इस तरीके से। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, शानदार शानदार। इसका फंक्शन का, ये फंक्शन है कि नहीं है पहले ये देखो, ये फंक्शन है कि नहीं, ये फंक्शन नहीं है, ये y और x के बीच में रिलेशन है। Manish Kumar Gupta, what do you want actually? मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा, आप तोड़ तोड़ करके लिखने के बजाय आप एक ही बार में अपनी सारी बातों को लिख दें, थोड़ा सा समय लेकर के। इंग्लिश का क्लास क्या क्लास समझ में नहीं आ रहा, आप पूरी बातें एक साथ लिख दें बेटा। ये ग्राफ है, आप बनाइए फटाफट। बना लिया, बहुत बढ़िया। देखिए एक्चुअली क्या होगा, अब अगर आप इस तरीके से देखना चाहें कि ग्राफ इसका क्या होगा, तो मैं एक बात कहता हूं, आपने बोला है कि डोमेन इसका माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी होगा, तो बता दें कि आपका रोटेशन बिल्कुल गलत है, डोमेन इसका माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी नहीं होगा। x अगर आप माइनस में रखोगे तो माइनस का क्यूब माइनस आएगा, वाई स्क्वायर का वैल्यू नेगेटिव नहीं हो सकता। समझिएगा बात को, मतलब यहां पर इसका ग्राफ x बराबर जीरो रखोगे तो y भी जीरो आएगा, ध्यान से देखना। X बराबर वन रखोगे तो वन का क्यूब वन है, वाई स्क्वायर बराबर वन तो y बराबर प्लस माइनस वन, y का दो वैल्यू आएगा प्लस वन और माइनस वन।
एक्स बराबर दो रखोगे आ, आ, मतलब दो तो आठ आएगा, वाई स्क्वायर एट तो वाई बराबर कितना, plus minus two root two, तो प्लस टू रूट टू ऊपर होगा, माइनस टू रूट टू नीचे होगा। फिर वैसे ही तीन रखोगे तो कुछ ऊपर आएगा कुछ नीचे आएगा, जितना ऊपर आएगा उतना ही नीचे आएगा। ये तीनों पॉइंट जो दिख रहा है इसको ऐसे करके जोड़ दीजिए, कुछ ग्राफ ऐसा होगा और कुछ ग्राफ ऐसा होगा। So it this graph is possible, this graph is possible. ठीक है, आई बात समझ में? आप देखिए कितना आसानी से बना सकते हैं, वरना पहला बार आप देखोगे तो ग्राफ में आप फंस जाओगे। इस तरीके की, ऐसा नहीं है कि इस तरीके का ग्राफ jee mains में आपको देखने को नहीं मिला या क्वेश्चन में आपको जब टेस्ट वगैरह देते होंगे तो उसमें देखने को मिला होगा। बहुत बेहतरीन बेहतरीन ग्राफ इस तरीके से बनते हैं। तो हमने क्या किया, बेसिक कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल किया है कि एक्स बराबर कुछ रखिए वाई आता जाएगा। इसमें इसी में आपको कुछ स्टैंडर्ड तरीके से मैं बात कर दूं, अगर y के जगह स्क्वायर है यहाँ पर तो y के जगह माइनस वाई रखने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो ये x एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल होगा। क्या होगा, x एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल होगा। तो जितना ग्राफ का पोर्शन ऊपर है उतना ही ग्राफ का पोर्शन नीचे है। ये सारी बातें अभी करने का कोई जरूरत नहीं है। हम जब बेसिक से बात कर पा रहे हैं तो क्यों हम बाकी सारी चीजों को ध्यान में रखें। ठीक है, समझिएगा बात को, समझिएगा बात को सारे बच्चे, क्लियर है? ये बात समझ में आई, बेसिक एकदम है। ठीक है, तो हम लोग बेसिक कॉन्सेप्ट पे बात कर रहे थे। तो फर्स्ट थिंग जो सारे बच्चों को ध्यान देना है और वो है बेसिक, बेसिक इनपुट और आउटपुट। पॉइंट होना चाहिए बेसिक। आप x रखोगे इनपुट के रूप में और उसका करस्पॉन्डिंग वैल्यू y जो आएगा आउटपुट के रूप में, तो इसका ग्राफ बनाना आसान हो जाएगा। X हो गया x कोऑर्डिनेट, y हो गया y कोऑर्डिनेट। इन सारे पॉइंट्स को कुछ पॉइंट्स लेकर के आप कनेक्ट कर दोगे फ्री हैंड से, तो जो ग्राफ बनेगा उसी ग्राफ की आप जानकारी लेना चाहते हैं। Okay okay okay, then it's okay. हाँ, मॉड एक्स के लिए बिल्कुल सही बात आपने कही है, मॉड एक्स के लिए बिल्कुल सही बात आपने कही है। ठीक है बेटा, ठीक है। अब चलते हैं, अब चलते हैं आगे। तो ये हो गया सबसे बेसिक कि आप इनपुट रखोगे आउटपुट निकालोगे, इनपुट रखोगे आउटपुट निकालोगे। So first thing is graph is nothing but the collection of all points. उस पॉइंट्स को कैसे निकालते हैं, तो बचपन का आपको जो तरीका पता है, इनपुट रखो आउटपुट निकालो, और इस तरीके से मेंटल कैलकुलेशन, जीरो पे जीरो आया, वन पे वन आएगा, टू पे टू रूट टू आएगा, थ्री पे, इस तरीके से निकालते चले जाएंगे तो कुछ ऊपर आएगा और वही चीज नीचे आएगा, इस तरीके का ग्राफ बन जाएगा। उम्मीद करते हैं सारे बच्चों को समझ में आया होगा। एक बार फटाफट कमेंट करके बता दीजिए, अगर हाँ तो हम आगे बढ़ते हैं, अगर बातें समझ में आ गई तो हम आगे बढ़ते हैं फटाफट से बेटा। ठीक है।
तो सबसे पहले बा, पहले बात हमने क्या बताया कि आपको बेसिक का ध्यान रखना है। डोमेन मतलब कहां पर वो फंक्शन डिफाइन हो रहा है, वो धीरे धीरे आपको चीजें सीखने को मिल जाएंगी। अब है कुछ स्टैंडर्ड ग्राफ। स्टैंडर्ड ग्राफ को आप ना भूलें, स्टैंडर्ड ग्राफ जिसको आपको याद रखना है, जिसको आपको याद रखना है स्टैंडर्ड ग्राफ्स में। इन सारे को एक बार क्विकली हम रिवाइज कर लेंगे क्योंकि आपको पता ही है y is equal to mod x का ग्राफ हर बच्चे बच्चे के जुबान पे है, बच्चे बच्चे के जुबान पे है। Y is equal to mod x कैसा होता है, तो अभी जस्ट हम लोगों ने बनाया था, बच्चे ने बोला भी वी शेप का होता है, बिल्कुल सही बात। दूसरा ग्राफ हम लोग बनाएंगे y is equal to exponential का a to the power x। a to the power x में दो तरीके की बात होगी, एक बार होगा a greater than one, base एक से ज्यादा, और दूसरा बार होगा a less than one, a less than one. ये ग्राफ आपको समझ में आता है। आप यहां पर a ग्रेटर देन वन लिख दो और यहां पर a ए जीरो और वन के बीच में लिख दो। ज्यादा कुछ करने का नहीं, फिर से आप ग्रेटर देन वन में आ, मतलब आप एक एक पॉइंट रखते जाओ, आपस में ग्राफ आते जाएगा, आपस में ग्राफ आते जाएगा, ठीक है, ठीक है। तो इसका क्या ग्राफ आएगा छोटू, तो इस तरीके का ग्राफ आएगा। ये आप कह सकते हैं ग्राफ को जब भी ड्रॉ करो ना तो दो तीन चीजों का ख्याल रखो। दो तीन चीज मतलब इंक्रीज कर रहा है कि नहीं, डोमेन क्या हुआ, रेंज क्या हुआ, क्योंकि यहीं से इसी के डोमेन और रेंज के आइडिया को इस्तेमाल करेंगे तो डोमेन और रेंज फंक्शन के समय बहुत बेहतरीन तरीके से हम लोग सीख पाएंगे, ठीक है। ओके ओके ओके, ठीक है ठीक है, जाके रिचार्ज करवाओ तुम अपना। तो एक पहला पॉइंट क्या है कि एक्सिस को कहां कट करता है, जिसको आप इंटरसेप्ट कहते थे। क्या कहते थे? इंटरसेप्ट। उसमें मैंने बताया था कि एक्सिस को कहां कट करता है, मतलब वाई इंटरसेप्ट और एक्स इंटरसेप्ट क्या है उसके बारे में आप बात करते हैं। वाई इंटरसेप्ट और एक्स इंटरसेप्ट क्या है उसके बारे में आप बात करते हैं। अब यहां पर ऑब्जर्वेशन को भी आपको लिखना है। जैसे ये ग्राफ जैसे जैसे आप एक्स में बढ़ा रहे हैं वैसे वैसे ग्राफ ऊपर की ओर बढ़ रहा है, तो इसको इंक्रीजिंग ग्राफ कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? इंक्रीजिंग ग्राफ कहते हैं। तो क्या कहते हैं? इंक्रीजिंग ग्राफ कहते हैं। लेकिन वहीं पर अगर इसके ग्राफ को देखा जाए तो ये डिक्रीजिंग ग्राफ होगा। ये क्या होगा? डिक्रीजिंग ग्राफ होगा। तो ये सारे ऑब्जर्वेशन आपको बाद में ग्राफ केवल ड्रॉ नहीं करना है, ग्राफ का इस्तेमाल भी करना है। Only we not, I mean we are not learning how to plot the graph, rather we are also trying to know कि how to use the graph. Graph से कितनी सारी चीजें दिखती हैं, बहुत सारी चीजें दिखती हैं, तो उन तमाम चीजों में से किनका इस्तेमाल हम अपने काम के लिए कर सकते हैं, अपने काम के लिए कर सकते हैं, तो उनको भी ध्यान में रखना है, उनको भी ध्यान में रखना है। सो दिस इज इंटरसेप्ट, मतलब एक्स एक्सिस को या वाई एक्सिस को कहां कट करता है वो देखने की कोशिश करनी है।
ग्राफ कहां से कहां तक फैला हुआ है, तो x के डायरेक्शन में जो फैला हुआ है उसको डोमेन कहते हैं और y के डायरेक्शन में जो फैला हुआ है वो आउटपुट है, उसको रेंज कहते हैं। तो यहां माइनस इन्फिनिटी से इस्तेमाल हुआ, प्लस इन्फिनिटी तक बढ़ते जाएगा ग्राफ, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका डोमेन की अगर बात करें, इसके डोमेन की अगर बात करें तो एक्सपोनेंशियल का डोमेन पूरा रियल नंबर होता है और इसके रेंज की अगर बात करें, इसके रेंज की अगर बात करें तो रेंज होगा जीरो से इन्फिनिटी और जीरो कभी भी नहीं होगा, जीरो से इन्फिनिटी, जीरो कभी भी नहीं होगा। अब आप कहोगे कि इस छोटी सी बात से कुछ सवाल बना के दिखाइए जिससे हम समझ सकें कि हमको फायदा होगा। आप देखिए, मैं सीधा सीधी टू द पॉइंट बात करता हूं। आप भी जब किसी अपने भाई को पढ़ने के लिए सजेस्ट करोगे तो पूछेगा कि कैसे पढ़ें भैया, आप कैसे एनआईटी पहुंच गए, आप कैसे आईआईटी पहुंच गए। उस समय आपको वो रास्ता नहीं पता होगा जिस रास्ते पे चल करके आपने मुकाम को हासिल किया। लेकिन हम ये आदतें आप में डाल देते हैं ताकि जब आपसे पूछे तो ये जरूर बताना कि जब किसी चीज को आप पढ़ रहे हैं तो उसका इस्तेमाल करना सीखिए, उसका इस्तेमाल करना सीखिए। आप इस ग्राफ को देखिए, छोटा सा ग्राफ है। अब इस ग्राफ का इस्तेमाल करके हम हमने बहुत बेसिक से स्टार्ट किया, कैसे ग्राफ आया, आगे लॉग का जितने भी स्टैंडर्ड ग्राफ है सारे ग्राफ को हम बनाने वाले हैं। लेकिन यहां पर आपको हम ये दिखा दें कि इस ग्राफ के मदद से कैसे आप, आप आगे सवालों में लगा सकते हैं। आइए देखते हैं, आइए देखते हैं। ये जो आपके पास डोमेन नजर आ रहा है, ये जो आपके पास डोमेन नजर आ रहा है, ये जो आपके पास डोमेन नजर आ रहा है और रेंज नजर आ रहा है, वो तब जब डोमेन में कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। ये जो आपको डोमेन नजर आ रहा है पूरा रियल नंबर, कब कह रहे हैं? जब कोई दिक्कत नहीं है, कुछ भी कहा नहीं गया है, अलग से कोई कहानी नहीं दिया गया है। लेकिन अलग से अगर कहानी दे दिया जाए, अलग से अगर कहानी दे दिया जाए, फॉर एग्जाम्पल सबसे ज्यादा इसका इस्तेमाल होता है क्वाड्रेटिक में, आप देख लीजिए, लेके आइए ना, ठीक है, हाँ क्या बोल रहे हैं, चलिए आइए सवाल पे देखते हैं। जैसे आपके पास एक एग्जांपल लेते हैं, सवाल पे देखते हैं। Y is equal to, y is equal to sine square x, sine square x plus three sine x। अरे ये किसका बना दिया हमने, एक्सपोनेंशियल का ग्राफ बनाना था ना, ये इसमें आ गए हम। इसमें आपको हम लोगों को किसका इस्तेमाल करना है, इसका इस्तेमाल करना है, ठीक है। हम्म जैसे आप छोटा सा छोटा सा ले लो, मान लिया मान लिया y is equal to two to the power two to the power sine x है, छोटा सा इस्तेमाल, बहुत छोटा सा इस्तेमाल। Y बराबर two to the power sine x, y बराबर two to the power sine x, ठीक है। Two to the power sine x में आप क्या कहोगे, तो आप इसका रेंज क्या कहोगे, सर एक्सपोनेंशियल है तो इसलिए इसका रेंज हो जाएगा जीरो से इंफिनिटी। नहीं, गलत।
गलत। क्यों गलत है? आप इसको, आप इसको ऐसे लिखिए, आप इसको ऐसे लिखिए कि सर साइन एक्स को यहां पर मान लीजिए टी, तो ये हो जाएगा graph y is equal to two to the power t। समझिएगा एकदम बारीक बारीक बातें हैं, यहीं से बच्चों को परेशानी होती है और उसके कारण ग्राफ से इंटरेस्ट लूज होता है। Y is equal to two to the power t लिखा, लेकिन आपको t के बारे में पता है बेटा, t is equal to sine x होता है। क्या होता है? T is equal to sine x होता है। X आप कुछ भी रख सकते हैं, साइन को कोई समस्या नहीं है, साइन का ग्राफ ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे नाचते रहेगा, इसे कोई समस्या नहीं है। तो मैं कह रहा हूं बालक, मैं कह रहा हूं बालक कि साइन एक्स कहां से कहां तक होता है, तो आप बोलोगे सर माइनस वन से वन, यानी यहां पर जो t रखोगे वो माइनस वन से वन रखोगे, यहां पर जो t रखोगे माइनस वन से वन रखोगे। अब ग्राफ y और t में आएगा, अब ग्राफ आपका y और t में आएगा, ये आपका t हो जाएगा, ये आपका t हो जाएगा। हम यहां पर इसको t कहेंगे और यहां y कहेंगे। हम y और x का नहीं बना रहे, t में कन्वर्ट हो गया तो हम y और t का बना रहे हैं। हम किसका बना रहे हैं? Y और t का बना रहे हैं। ध्यान से देखते जाना। ये आपका इस तरीके से ग्राफ हो गया, क्योंकि बेस इसका दो है, एक से ज्यादा है तो ग्राफ इंक्रीजिंग वाला, ग्राफ इंक्रीजिंग वाला। आप जो वो पुष्पा देखे हो कि नहीं, ग्राफ जो है इसे कहता है झुकेगा नहीं, मतलब ये इंक्रीज करेगा। सी द एक्सपोनेंशियल ग्राफ, मतलब वो प्रोड्यूसर को भी पता था कि now he is trying to say exponentially growth जो उसके लाइफ में होता है। मतलब आपने रिलेट नहीं किया होगा, मैथमेटिक्स हमारे नजर में वहां पर था, झुकेगा नहीं, तो वो आपके लिए झुकने वाली बात यहां पर नहीं है। <laughs> तो ये आपका, आप यहां से देखो छोटू, यहां से देखो छोटू, ये आपके पास वन है, ये आपके पास वन है। आपका टी जो है कहां से कहां तक है, आपका टी कहां से कहां तक है, माइनस वन से वन, माइनस वन से वन, माइनस वन से वन। तो माइनस वन यहां पर होगा कहीं और वन यहां पर होगा कहीं। इतना ही दूर के पोर्शन को आपको कट ऑफ करना है। You need to cut off the portion of the graph from this sections only, this sections only. ठीक है, आई बात समझ में मैंने क्या बोला? You have to cut the portion of the graph from this section only. ये सब सीखो, यही मेन है। ऐसा नया नहीं कुछ आप जान जाओगे ग्राफ में, लेकिन उसको इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं, उसको देख नहीं पाते हैं, इसी वजह से हम लोग कमजोर फील करते हैं और छोड़ देते हैं, हार मान लेते हैं। नहीं, माइनस वन पे ये आउटपुट आएगा और वन पे ये आउटपुट आएगा। माइनस वन पे इसका आउटपुट हाफ होगा, तो ये हाफ है।
और वन पे आउटपुट टू आएगा तो ये वन कमा टू है, मतलब इसका output minus one comma half है और इसका आउटपुट वन कमा टू है। यानी आपको अगर देखा जाए तो यहां से शुरू हुआ है, यहां से यहां खत्म हुआ है। जो x के अलोंग x के डायरेक्शन में है उसको डोमेन कहेंगे, और जो y के डायरेक्शन में कट रहा है, y के अलोंग जो कट रहा है उसको रेंज कहेंगे, उसको रेंज कहेंगे। तो ये जो पोर्शन कटा है, ये जो पोर्शन आया है कट करके यहां से यहां तक, इसी को आपको आउटपुट कहेंगे। और आपका रेंज कितना होगा, आपका रेंज होगा कहां से कहां तक, तो हाफ से लेकर के टू तक, हाफ से लेकर के टू तक, ठीक है। I don't understand what are you trying to say. ठीक है। Now basically, basically if you try to focus, if you try to focus on not graph, just by looking at the function itself, function की टेंडेंसी क्या है, फंक्शन की टेंडेंसी क्या है, तो हमें पता है कि y is equal to two to the power t, it is an increasing function, it is an increasing function. Increasing function का एक मतलब होता है कि if you are going to increase the value of input, the output will also increase. Increasing function है, t है आपका माइनस वन से वन तक। अब फंक्शन इंक्रीजिंग है, मतलब जैसे इंक्रीजिंग का मतलब होता है जैसे जैसे इनपुट बढ़ाओगे वैसे वैसे आउटपुट बढ़ेगा। देखो प्रभाकर, स्पीड में ताकत नहीं है बेटा, ताकत जो है ना समझने में, उसको रखने में है। हो सकता है अभी 10 मिनट 20 मिनट आधा घंटा ज्यादा देना पड़े, लेकिन अगर पूरे भविष्य में ये फुटप्रिंट बन जाए, आपके दिमाग में छप जाए, तो इससे ज्यादा और क्या चाहिए। तो प्रिंट करना है, that's more important, we have to print it for a longer time. T minus one से वन है, ठीक है, t माइनस वन से, यहां माइनस वन रखोगे तो दो का पावर माइनस वन कितना आएगा, वन बाई टू, और वन रखोगे तो टू का पावर वन आएगा, यही आपका रेंज हो जाएगा। ध्यान से समझिएगा बात को, रेंज निकालने के समय यही आपको कॉन्सेप्ट हम सिखाएंगे कि try to understand if the function is increasing और decreasing, then it is very easy for you to find the range of the function. If the function is increasing entirely in the domain or decreasing in entire domain, then it is very easy to find the domain and range. It's very easy. Yo. चलिए, शानदार शानदार, आगे बढ़ा जाए।
तो ये था आपका y बराबर मॉड x, फिर आपका graph y is equal to a to the power x। अब एक आपका ग्राफ है y is equal to log x, वो भी देख लेते हैं। Y is equal to log x, y is equal to log x, जो भी स्टैंडर्ड ग्राफ है सारा हम लोग देख लेंगे। Log x, y is equal to log x, exponential और log एक दूसरे का इनवर्स होता है। यहां पर इसका ग्राफ ऐसा होगा, ये एक्स एक्सिस को कट रहा है तो हमने क्या बोला, एक्स एक्सिस को या वाई एक्सिस को जहां इंटरसेक्ट करता है, एक्स एक्सिस को और वाई एक्सिस को जहां इंटरसेक्ट करता है उसको आप जरूर पता कर लें। तो यहां पर वाई एक्स एक्सिस को कट करेगा वाई आ, मतलब जीरो रखने से, वाई जीरो रखोगे तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, वन। ये तब होगा जब a is greater than one, ये तब होगा जब ग्रेटर देन वन होगा। और यही अगर लेस देन वन है, अगर लेस देन वन है और ग्रेटर देन जीरो है तो उस केस में आपका ग्राफ आपका ग्राफ ऐसा होगा। ये तब होगा जब वन और जीरो के बीच में। So this graph is increasing, this graph is increasing and this graph is decreasing. इन सारी बातों का जरूर ख्याल रखें। डोमेन की बात करें तो लॉग हमेशा, मतलब लॉग का यहाँ जो x है वो ग्राफ कहाँ है, जीरो के बाद है, जीरो के बाद है। तो डोमेन जो होगा जीरो से इंफिनिटी होगा और रेंज जो होगा, रेंज होगा माइनस इन्फिनिटी, नीचे से लेकर के ऊपर तक बढ़ता जा रहा है, पूरा इन्फिनिटी, माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी होगा, that is whole real number. So we should understand the basic behind any topic. कोई भी टॉपिक हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, अगर बेसिक समझते हैं तब फिर कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो हमारे सेशन में जो है व्लादिमीर पुतिन भी, मतलब रसिया के प्रेसिडेंट भी जुड़े हुए, बड़ी बड़ी बात है, बड़ी बात है। सो, <coughs> चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। So this was all about exponential, modulus और ये लॉग। अब बात करोगे सर ग्रेटेस्ट इंटीजर का ग्राफ फ्रैक्शनल पार्ट का, अभी नहीं डिस्कस कर रहे। अभी हम लोग जिस रफ्तार से सीख रहे हैं, जिस चीज को सीख रहे हैं, उस मोमेंटम को कैरी करना है, तो हम लोग को पहले सीखने पे ध्यान देना है। अब हम आपको इंपॉर्टेंट चीज सिखाते हैं कि कैसे आपको सिमेट्रिसिटी का इस्तेमाल करना है, कैसे आपको सिमेट्रिसिटी का इस्तेमाल करना है। सिमेट्रिसिटी, इसका भी इस्तेमाल बहुत जरूरी है, इसका भी इस्तेमाल बहुत जरूरी है। जैसे पहला पॉइंट, पहला पॉइंट, अगर आपके पास, अगर आपके पास ऐसा है कि x के जगह माइनस एक्स रखने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, मतलब f of minus x and f of x दोनों सेम है, x के जगह माइनस एक्स रखने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो समझ लो कि ये फंक्शन सिमेट्रिकल अबाउट क्या है, फंक्शन इज या graph is symmetrical about, graph is symmetrical about क्या, graph is symmetrical about x axis, y axis sorry. X के जगह माइनस एक्स रखने से कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ध्यान से सुनना, x के जगह माइनस एक्स रखने से, x के जगह माइनस एक्स रखने से कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, दोनों सेम है, तो y के अबाउट सिमेट्रिकल होगा। तो बोलोगे कि क्या सर, इसी को हम जनरलाइज करके ये कह सकते हैं y के जगह माइनस वाई रखने से अगर कोई चेंज ना हो, अगर कोई चेंज ना हो, अगर कोई चेंज ना हो, देयर इज नो चेंज, कोई चेंज ना हो, कोई चेंज ना हो, तब क्या होगा, तो सिमेट्रिकल अबाउट एक्स एक्सिस होगा, यस होगा, सिमेट्रिकल अबाउट एक्स एक्सिस होगा। अगर y के जगह माइनस वाई रखने से अगर कोई चेंज ना हो तो सिमेट्रिकल अबाउट एक्स एक्सिस होगा। यहां x के जगह माइनस एक्स रखने से y एक्सिस के अबाउट, तो y के अबाउट, y में माइनस वाई रखने से x के अबाउट सिमेट्रिकल होगा, ये पक्का है, कोई दिक्कत नहीं, यू कैन जनरलाइज इट, ठीक है, ठीक है। तो इस तरीके से इसको इस्तेमाल कर सकते हो। दूसरा, दूसरा अगर आपके पास f ऑफ माइनस एक्स और बराबर माइनस एफ ऑफ एक्स है, मतलब x के जगह माइनस करने से y भी नेगेटिव हो गया, x के जगह नेगेटिव करने से y भी नेगेटिव हो गया, तो ऑरिजिन के अबाउट सिमेट्रिकल होगा, सिमेट्रिकल अबाउट ऑरिजिन। मैं शॉर्टकट लिख रहा हूं, symmetrical about origin, symmetrical about origin, symmetrical about origin. तो एक एक्स एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल, एक वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल, एक ऑरिजिन के अबाउट सिमेट्रिकल, ये तीन सिमेट्रिकल दिमाग में बैठा या नहीं बैठा, पहले ये बताओ। तीन सिमेट्रिकल पता चला कि नहीं पता चला? एक्स एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल, वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल एंड ऑरिजिन के अबाउट सिमेट्रिकल। एक्स एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल तब होगा जब वाई के जगह माइनस वाई रखने से कोई फर्क नहीं पड़े, वाई के जगह माइनस वाई रखो और कोई फर्क ना पड़े तो एक्स के अबाउट सिमेट्रिकल होगा। एक्स के जगह माइनस एक्स रखो और कोई फर्क ना पड़े तो वाई के अबाउट सिमेट्रिकल होगा। और एक्स के जगह माइनस एक्स रखने से y माइनस वाई में आ जाए तो ये समझो ये दोनों x के जगह माइनस एक्स रखने से y में माइनस वाई हो जाए, इसका मतलब वो सिमेट्रिकल अबाउट ऑरिजिन होगा। ये तीन बातें समझ में आई या नहीं आई? फटाफट, ये तीन बातें समझ में आई या नहीं आई?
चलिए अब चौथा, सिमेट्रिकल अबाउट y बराबर x। अगर x और y को इंटरचेंज करने से, अगर x और y को इंटरचेंज करने से x के जगह, देखिए ये है, x के जगह y और y के जगह x इंटरचेंज करने से कोई चेंज ना दिखे, कोई चेंज ना दिखे तो उसका ग्राफ जो होगा सिमेट्रिकल अबाउट लाइन y बराबर x होगा, सिमेट्रिकल अबाउट लाइन y बराबर x होगा, symmetrical about, symmetrical about line y बराबर x होगा, सिमेट्रिकल अबाउट लाइन y बराबर x होगा। X के जगह y, y के जगह x रखने से कोई फर्क ना पड़ रहा हो। जैसे आप ऐसा कह सकते हैं, आ, मतलब mod x plus mod y is equal to four. अगर इसकी बात करें, थोड़े देर के लिए हम इसकी बात कर लेते हैं। देखिए इसका ग्राफ कैसे आप आराम से बना सकते हैं। मॉडलस में सारे बच्चों को पता है, मॉडलस में सारे बच्चों को पता है कि मॉड ऑफ माइनस एक्स बराबर मॉड ऑफ एक्स होता है, मॉड ऑफ माइनस वाई मतलब मॉड ऑफ वाई होता है। कहने का मतलब मॉडलस जो है माइनस को खा जाएगा, उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यहाँ माइनस एक्स है तो वो एक्स हो जाएगा, यहाँ माइनस वाई है तो वो वाई हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। अच्छा जी, तो x के जगह माइनस एक्स रखने से, y के जगह माइनस वाई रखने से कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। x के जगह माइनस एक्स रखोगे तो मॉड ऑफ माइनस एक्स वही आएगा जो मॉड एक्स है, y के जगह माइनस वाई रखने से कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। यानी ये graph symmetrical about x axis भी होगा और सिमेट्रिकल अबाउट वाई एक्सिस भी होगा। बात समझ में आई? ये ये graph symmetrical about x axis भी होगा और सिमेट्रिकल अबाउट वाई एक्सिस भी होगा। दो पॉइंट, एक्स के जगह वाई कर दो और वाई के जगह एक्स कर दो, एक्स के जगह वाई कर दो और वाई के जगह एक्स कर दो, तो ये हो जाएगा मॉड ऑफ वाई और plus mod of x is equal to four. फिर से देखो, x के जगह y, y के जगह x करने से दोनों तो सेम ही है, दोनों तो सेम ही है, यानी ये ग्राफ y बराबर x के अबाउट भी सिमेट्रिकल होगा, ये ग्राफ y बराबर x के अबाउट भी सिमेट्रिकल होगा। अगर दो के पावर में sine x plus cos x है, देखिए अगर दो के पावर इस तरीके के जो आपका ग्राफ है ट्रांसेंडेंटल ग्राफ, जिसमें आपको दो कंपोजिट फंक्शन को मिला दिया, एक फंक्शन के अंदर दूसरा फंक्शन, तो हर केस में आपको उसका ग्राफ बनाना जरूरी नहीं है, हर केस में आपको उसका ग्राफ बनाना जरूरी नहीं है, ठीक है, हर केस में उसका ग्राफ बनाना जरूरी नहीं है। पहले हम इसकी ग्राफ को देखते हैं, फिर आपके सवाल को बताते हैं। So Harshit, you need to wait for your answer, अपने जवाब के लिए थोड़ा सा इंतजार करें। नीतीश, I am good, आप कैसे हैं बेटा? ठीक है, तो mod of x plus mod of y बराबर four, mod of x plus mod of y बराबर फोर। देखिए कैसे ग्राफ बनेगा इसका, कैसे ग्राफ बनेगा इसका। अगर मैं ये कहूं, ये है एक्स एक्सिस और ये है आपका वाई एक्सिस।
आपको ग्राफ बनाना है किसका, mod x plus mod y बराबर फोर। देखिए पहली बात, mod x plus mod y बराबर कांस्टेंट, इसका ग्राफ आपको याद होना चाहिए, आपको याद होना चाहिए। तो अभी हम याद भी कर लेंगे, लेकिन पहले समझ लेते हैं। ये मॉडुलस है तो मॉडुलस को सबसे पहले आप ब्रेक कर लो। आ, मैं तो जैसे केस वाइज तोड़ते हो कि x अगर पॉजिटिव रहा तो मॉड से बाहर आ जाएगा, y भी पॉजिटिव रहा तो मॉड से बाहर आ जाएगा। इसका मतलब एक तो यही केस हो गया कि x greater than equal to zero और y greater than equal to zero, तो ये हो जाएगा x plus y is equal to four, x plus y is equal to four, x plus y is equal to four. और x plus y is equal to four is equation of a straight line. X बराबर जीरो करोगे तो y फोर आएगा और y बराबर जीरो करोगे तो x फोर आएगा। X बराबर जीरो करोगे तो y फोर आएगा और y बराबर जीरो करोगे तो x फोर आएगा। तो ये आपका कुछ हो जाएगा, ये आपका कुछ हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया फोर कमा जीरो, ये हो गया जीरो कमा फोर, ये हो गया फोर कमा जीरो और ये हो गया जीरो कमा फोर। आई बात समझ में मेरे भाई? ये तब हुआ जब x पॉजिटिव है और y पॉजिटिव है, इतना ही दूर में होगा, मतलब इसके एक ग्राफ का एक हिस्सा है इतना दूर। आपने बोला कि this graph is symmetrical about x axis as well as y axis. अगर x के अबाउट सिमेट्रिकल है तो जितना पोर्शन ऊपर होगा उसी का इमेज नीचे होगा। सिमेट्रिकल का मतलब होता है उस मतलब लाइन के अबाउट, मान लिया लाइन के अबाउट सिमेट्रिकल है तो उस लाइन के अबाउट जितना इधर पोर्शन है उसी का जस्ट मिरर इमेज इधर पोर्शन होना चाहिए। तो अगर आप कह रहे हैं कि this graph is symmetrical about x axis, तो जितना पोर्शन ऊपर है उतना ही पोर्शन नीचे होना चाहिए। होना चाहिए नहीं होना चाहिए, होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? होना चाहिए सर। तो यहां से इसका इमेज ले लेंगे, तो ये चार पे कट रहा है तो यहां पर माइनस चार पे कैंसिल कटेगा, ठीक है। आ रही बात समझ में? तो सारे बच्चे अपने अपने ग्रुप में शेयर कर दो मेरे भाई, और लाइक कर देना है सेशन को, और शाम को जुड़ना ना भूलें हर दिन क्रैश कोर्स के लिए। क्रैश कोर्स बहुत ही धमाकेदार चल भी रहा है और आपको फायदा भी हो रहा है। पहली बार में हम लोग उन टॉपिक्स को कवर कर रहे हैं जिससे क्वेश्चंस आएंगे और उसको फिर दूसरा लेक्चर भी आएगा, उसका दूसरा हिस्सा भी आएगा, ठीक है। अब यहां से जितना पोर्शन इस तरफ था उतना नीचे किए, फिर आपने बोला कि it is symmetrical, it is also symmetrical about y axis, it is also symmetrical about y axis. अगर y एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल है तो जितना पोर्शन इस तरफ होगा उतना ही पोर्शन इस तरफ होगा, उतना ही पोर्शन इस तरफ होगा, उतना ही पोर्शन इस तरफ होगा। तो हम इसको यहां से इमेज ले लेंगे, समझेंगे इसको मिरर है, इमेज ले लेंगे। तो ये चार पे कट रहा है तो ये माइनस चार पे कटेगा और कुछ इस तरीके की बात बनेगी। बनेगी या नहीं, बनेगी या नहीं, आप एक एक करके सब लोग बताएंगे, बनेगी या नहीं बनेगी, बोलिए।
बनेगा या नहीं बनेगा बेटा? तो आप बोलोगे हाँ सर बनेगी, ग्राफ तो बनेगी, बिल्कुल बनेगी, ग्राफ तो बनेगी, बेशक बनेगी। तो वैसे केस में आप इसको कह सकते हैं कि जितना इधर है उतना ही इधर है, और ये लेंथ, ये लेंथ, ये लेंथ सेम है, और साथ ही साथ ये डायगोनल जो है इक्वल लेंथ का है, और डायगोनल के बीच का एंगल 90 डिग्री है, तो ये ग्राफ क्या होगा? स्क्वायर होगा। क्या होगा? एक स्क्वायर होगा, स्क्वायर होगा। बोलिए हाँ या ना, बोलिए हाँ या ना, बोलिए हाँ या ना। और इस तरीके के ग्राफ को आपको याद कर लेना है, याद रखिए, याद रखिए। Mod x plus mod y बराबर कांस्टेंट का ग्राफ ऐसा ही होगा, mod x plus mod y बराबर कांस्टेंट का ग्राफ ऐसा ही होगा, ठीक है, ठीक है। अब इसका एरिया पूछ सकता है, इसका एरिया आपसे पूछ सकता है। You can be asked to find anything. जैसे JEE Mains में जो सवाल आया था तो इसमें पूछा था कि मैक्सिमम वैल्यू कुछ था ऐसे, इसमें अगर जो बात करें किसमें, कॉम्प्लेक्स नंबर से रिलेटेड था। यहां से इस लाइन की दूरी आप निकाल सकते हैं, तो ये मिनिमम दूरी होगी और ये मैक्सिमम दूरी होगी, तो वो मॉड जेड का वैल्यू पूछा था कि कौन नहीं हो सकता, ठीक है। कोई दिक्कत है तो बताइए। हाँ जी शिवम जी बताइए क्या कहना है आपका। एकदम बहुत बढ़िया तरीके से आप याद कर लो, ये काम का ग्राफ है, ये काम का ग्राफ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मॉडुलस को आप अगर समझ रहे हैं तो इसी तरीके से समझना है। सिमेट्रिसिटी को आप समझ रहे हैं तो ये सिमेट्रिसिटी को समझना है। एक्स के जगह माइनस एक्स रखने से अगर परिवर्तन नहीं हो रहा है तो वाई के अबाउट सिमेट्रिकल होगा। वाई के अबाउट, वाई के जगह माइनस वाई रखने से कोई फर्क नहीं पड़ रहा है तो एक्स के अबाउट सिमेट्रिकल होगा। अगर x के जगह y और y के जगह x इंटरचेंज कर दें और फिर भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा है तो लाइन y बराबर x के अबाउट सिमेट्रिकल होगा। ये ग्राफ लाइन y बराबर x के अबाउट सिमेट्रिकल होगा। मतलब यहां से अगर एक y बराबर x लाइन ले लो, y बराबर x, इसको लाइन ले लो y बराबर x, तो जितना ग्राफ का पोर्शन इधर है उसी का जस्ट इमेज उधर होगा। ये हाईली सिमेट्रिकल हो गया। यस, एरिया आपका 32 आ गया, बहुत बढ़िया। चलिए अब आपको मॉडुलस टाइप का ग्राफ सिखाते हैं जिसमें बहुत आसानी से बना सकते हैं। वहां पर बेसिक आपको लगाना है, बेसिक आपको लगाना है।
Y is equal to mod of x plus one plus mod of x minus two, mod of x plus one plus mod of x minus two. फटाफट बनाइए तो y is equal to mod of x plus one plus mod of x minus two. एकदम फटाफट बनाइए, कोई हड़बड़ी नहीं रखनी है, लेकिन बनना चाहिए जल्दी जल्दी, ऐसी भी जल्दी नहीं कि गलती हो जाए। अच्छा हर्षित बाबू अभी आप हैं क्या? चलिए देखिए, आपको ऐसे ग्राफ में ये आपको देखने को मिलता है बहुत बार, तो इस ग्राफ को तो आप ऐसे ही मास्टर कर सकते हैं, एक्स वाई, एक्स और वाई। आप क्या कहोगे, आप क्या कहोगे कि सर यहां पर ये जो मॉडुलस है, खा, ये खास तौर पे तब जब मॉड के भीतर लीनियर है, मॉड के भीतर लीनियर है, लीनियर है, क्वाड्रेटिक आ गया तो फिर अलग बात हो जाएगी, मतलब एक पावर से ज्यादा आ गया तो फिर बात अलग हो जाएगी। This is applicable only for linear, linear के लिए ही सही है, वरना आपको अलग तरीके से सोचना पड़ेगा। अब यहां पर क्या है रास्ता, तो ये मॉड के भीतर का जो एक्सप्रेशन है ये कब जीरो हो रहा है, तो x plus one is equal to zero, x is equal to minus one, x minus two is equal to zero, x is equal to two, तो ये हो गया आपका माइनस वन यहाँ पर, और x is equal to two हो गया यहाँ पर। आइए सर, बहुत ही आसान तरीके से, अच्छा ये भी सही है, तो बहुत ही आसान तरीके से आप क्या कर सकते हैं, इस ग्राफ को प्लॉट कर सकते हैं। Now what you are suppose to do is कि at x is equal to minus one, if you will try to find out the value of y, what what will it be, तो ये जीरो हो जाएगा और ये थ्री हो जाएगा, तो यहाँ तीन आ गया, यहाँ तीन आ गया, दो रखोगे तो दो पे भी तीन आ गया। तो भैया मेरे ख्याल से क्या लग रहा है कि माइनस वन और टू के बीच में हर जगह ये तीन ही होगा, माइनस वन और टू के बीच में हर जगह ये तीन ही होगा, तो यहां से यहां तक आप इसको तीन कर दीजिए, यहां से यहां तक आप इसको तीन कर दीजिए, ठीक है। अब दो के बाद आप एक बार माइनस वन पे, एक बार दो पे रख करके वैल्यू निकाल लीजिए। दो के बाद, दो के बाद एक आउट इनपुट लिए तीन, तीन प्लस एक चार, तीन माइनस दो एक, चार एक पांच, तो तीन पर आउटपुट पांच आएगा, पांच यहां होगा, इसको ऐसे जोड़ दीजिए, क्योंकि क्या है वैसे ही इधर एक पॉइंट ले लीजिए, क्या है कि x का पावर वन है, x का पावर वन है, तो कहीं ना कहीं ये लीनियर आएगा, y का पावर वन है लीनियर ही आएगा, तो ये स्ट्रेट लाइन ही होगा। और स्ट्रेट लाइन के लिए दो पॉइंट काफी है जोड़ने के लिए, एक पॉइंट यहां पर था, एक पॉइंट यहां था, दोनों को जोड़ दीजिए, तो ये टब टाइप का ग्राफ आएगा, ये टब टाइप का ग्राफ आएगा। हाँ या ना, हाँ या ना बताइए आप। The graph will be tub like a graph.
जी बेशक, ठीक है ठीक है। ग्राफ जो होगा टब टाइप का ग्राफ होगा, शानदार है ना। चलिए, तो भाई साहब कह रहे हैं कि टुडे ग्राफ क्लियर, बहुत बढ़िया, आज इनको ग्राफ क्लियर ही हो गया, सही है। तो सेशन को शेयर कर देंगे तो बाकी लोगों का भी क्लियर हो जाएगा, अगर जो किसी को कोई समस्या रही होगी तो, ठीक है, बन जाएगा। चलिए, बहुत सारे ग्राफ, ऐसा नहीं है कि एक दिन में you can master the graph, because it will involve, it will involve many things. ठीक है बेटा, बोट ग्राफ, हाँ जो भी कह लो, बोट टाइप से जो भी कह लो, सब सही है, सब सही है। चलो चलो, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं इसकी और एक आ, मतलब हाँ, आज हम ट्रांसफर, देखो ये इस सेशन में सिर्फ बेसिक पे हम ये क्लियर कर दें कि अभी सिर्फ और सिर्फ बेसिक पे बात कर रहे हैं। We are talking about fundamental of graph. Graph में छोटी छोटी बातें क्या है ना, हम ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ग्राफ को देख रहे हैं ना, हम सारे ग्राफ को अभी खत्म कर रहे हैं ना, आप ग्राफ के एप्लीकेशन को देख रहे हैं। It's just the beginning. Graph के साथ खेल रहे हैं, अभी जस्ट बिगिनिंग है, ये तो बस शुरुआत है, ये तो बस शुरुआत है, ठीक है। अब देखो <laughs> आपने डोमेन की बात करी, आपने सिमेट्रिसिटी की बात करी, पीरियोडिक फंक्शन के बारे में आप जानते होंगे, तो जहां पर जो पीरियोडिक होगा <coughs> उसको देख लेंगे। जैसे पीरियोडिसिटी से आप एक बच्चे ने पूछा था <clears throat> कि sir y is equal to two to the power sin x plus cos x, two to the power sin x plus cos x, ऐसे केस में इसका ग्राफ नहीं बनाने का, इसका ग्राफ नहीं बनाने का आपसे ज्यादा से ज्यादा पूछा जा सकता है इसका रेंज क्या होगा, इसका रेंज क्या होगा, मतलब ये कहां से कहां तक लाई करेगा, ये कहां से कहां तक लाई करेगा, ये कहां से कहां तक लाई करेगा, ठीक है। आपको क्या करना है कि sin x plus cos x, आपको क्या करना है sin x plus cos x, इसको t मान लेना है, इसको t मान लेना है। फंक्शन के अंदर फंक्शन है उसको कहते हैं कंपोजिट फंक्शन, तो इसको t मान लेना है। तो ये हो जाएगा y is equal to two to the power t। अब सारा खेल इसका t का है, सारा खेल इसके t का है। अब t पे, अब t के बारे में सोचना शुरू करते हैं। T is equal to sin x plus cos x। आप x के बारे में पूछिए, सवाल में कुछ दिया है नहीं दिया है, x can be anything, क्योंकि साइन और कॉस हर वैल्यूज ऑफ x के लिए आ, मतलब डिफाइंड है, तो you can take the values of x in whole real number, पूरे रियल नंबर में से कुछ भी ले सकते हैं। A sine theta plus B cos theta. अब देखो मैथमेटिक्स अपने आप में पूरा इंडिपेंडेंट तो है नहीं, हर जगह किसी न किसी का इस्तेमाल होना है, कोई ना कोई आकर के घुस जाएगा अपनी धाक जमाने के लिए, अपने बारे में बताने के लिए, हमें आप जानते हो कि नहीं, अपनी जान पहचान बढ़ाने आ जाएगा। जैसे आप बात कर रहे हैं इसके रेंज की, आ गया ये साइन थीटा और बी कॉस थीटा। ये अब आपसे जानना चाहता है कि आपने इसको याद रखा है क्या, आपने इसको पहचाना क्या, आप इसके बारे में जानते हैं, अगर हाँ तो इसका इस्तेमाल कर लीजिए और बन जाएगा वो। तो ये अपने बारे में पूछने आया है, हम जानते हैं इसके बारे में। A sine theta plus B cos theta minus root two से रूट टू तक होगा। यहां पर क्यों बेटा, क्योंकि क्योंकि इसका ए भी वन है और बी भी वन है, तो root under A square plus B square लिख ही देता हूं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होते हैं कि जिनको नहीं पता होता है, वैसे केस में वो परेशान ना हो जाएं। तो ये जो y की वैल्यू जो है वो root under A square plus B square से लेकर के minus root under A square B square, इन दोनों के बीच में ही आता है। ठीक है छोटे, ठीक है मेरे भाई, एकदम हर छोटी बातें लिख दिया करते हैं ताकि कोई परेशानी ना हो बच्चों को, कभी भी कोई भी देखे सीख जाए, क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि अभी आप देख रहे हैं आपको आता है तो सबको आता ही होगा, ऐसा तो है नहीं। तो बच्चों को परेशानी हो सकती है, लाजमी है। हमारी कोशिश है कि कोई परेशानी ना रहे। तो ये जो आपके पास y is equal to two to the power t है, t का वैल्यू अब पता चल गया, यहां से इसको रखेंगे। हमने क्या बताया था कि ये एक इंक्रीजिंग फंक्शन होता है। क्या होता है? एक इंक्रीजिंग फंक्शन होता है। कैसे पता चला? तो एक्सपोनेंशियल है और बेस एक से ज्यादा है, बेस टू है, एक्सपोनेंशियल में बेस अगर एक से ज्यादा है तो वो इंक्रीजिंग होगा। अगर इंक्रीजिंग हुआ तो y मिनिमम रखने पे root two minus root two minimum होगा, तो माइनस टू का पावर माइनस रूट टू ये आ जाएगा, और रूट टू रखोगे तो टू का पावर प्लस रूट टू ये होगा। So this will be your range. Without drawing the graph of the function you can find root two से माइनस रूट टू नहीं, माइनस रूट टू से रूट टू, रूट टू से माइनस रूट टू नहीं, माइनस रूट टू से रूट टू। ठीक है, आई बात समझ में, आई बात समझ में। इस इस सेम क्वेश्चन को और कठिन आप बना सकते हैं, इसी क्वेश्चन को और कठिन बना सकते हैं अगर आप इसको इस तरीके से लेकर के जाएं, इस तरीके से लेकर के जाएं कि सर ए एम जी एम लगाना चाहते हैं, और कठिन हो जाएगा, कुछ और भी बातें, मतलब आया हुआ सवाल अब हम ऐसा आपको दिखाते हैं। तो इसका रेंज तो आप लिख ही लो, रेंज तो यही आ गया, रेंज तो यही आ गया।
रेंज तो यही आ गया। अगर आपसे पूछ दिया जाए, ये आया हुआ सवाल है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आया हुआ सवाल है jee mains में, मिनिमम वैल्यू, और jee mains हमको लगता है 2021 में ही आया हुआ है, 2021 में, as far as I remember. Y is equal to 2 to the power sine x और plus 2 to the power cos x, 2 to the power cos x, इसका मिनिमम वैल्यू क्या होगा? तो वैसे केस में आप इसका रेंज थोड़ा ही निकालेंगे बेटा, आप इसका रेंज थोड़ा ही ना निकालेंगे। 2 to the power sine x plus 2 to the power cos x का मिनिमम वैल्यू क्या होगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर क्या लिखोगे, ए एम जी एम लगा सकते हो, क्योंकि ये भी एक पॉजिटिव नंबर है और ये भी एक पॉजिटिव नंबर है, तो आप लिख सकते हो 2 to the power sine x A M greater than equal to G M, A M greater than equal to G M. तो ऐसा नहीं है कि हर जगह आप ग्राफ ही ढूंढना शुरू कर दो, मतलब आपको समझना होगा कि is, is it a place where I can use graph, क्या ये वो सही जगह है जहां पर हम ग्राफ का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो 2 to the power sine x plus 2 to the power cos x divided by 2 A M greater than equal to G M, 2 to the power sine x into 2 to the power cos x का पावर हाफ, ठीक है। इसका वैल्यू आपको निकल जाएगा, इसको इधर लेकर चले जाएगा, 2 का power sine x plus cos x ये वाला इस्तेमाल हो जाएगा, उससे आप पता चल जाएगा कि कहाँ से कहाँ तक होगा। बहुत ही आसान सी बात होगी। लेकिन हम लोगों को ग्राफ सीखना है तो ग्राफ पे आते हैं अभी फिलहाल। मतलब मैं ये बता रहा हूं कि एक बच्चे ने डाउट पूछा, उस डाउट को मैंने यहाँ पर बता दिया कि इसके लिए ग्राफ की आवश्यकता नहीं है। If you want to find the range, इस कहाँ से कहाँ तक लाई करेगा, उसके लिए आवश्यकता है तो सिर्फ और सिर्फ बेसिक अंडरस्टैंडिंग की। ये एक इंक्रीजिंग फंक्शन होता है, ये एक इंक्रीजिंग फंक्शन होता है जो शुरुआत में बताया, उसको आप रखिए। मतलब जिस किसी भी चीज़ को पढ़िए ना तो उसको दिमाग में रखने की कोशिश कीजिए, वो बहुत ज़रूरी है, वो बहुत ज़रूरी है, ठीक है, ठीक है छोटू। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया हर्षित बाबू, शानदार। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, अगले अगले ग्राफ की ओर बढ़ते हैं, जो ग्राफ आपको याद रखना चाहिए जिससे आपको फायदा होगा। उसमें से ये एक ग्राफ है, y is equal to linear upon linear, linear upon linear। मतलब आप कहोगे तो हम दो चार स्टार कर देंगे यहाँ पर, क्योंकि इतनी छोटी छोटी बातें हैं, बच्चों को याद नहीं रहती है, ये सब देखने को भी नहीं मिलता। लेकिन कोशिश ये करेंगे कि याद रखें, आप इसका इस्तेमाल करें, आपको फायदा पहुंचेगा, आपको फायदा पहुंचेगा, आपको भी फायदा लेना आप आइए, फायदा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। Yes doctor Shashank, you may come in, no problem, please to come.
हाँ, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो है ना एक स्ट्रॉन्ग फोर्स में से आता है and it causes the friction और एक्सचेंज ऑफ इलेक्ट्रॉन। ठीक है, एक तीन तीन एक। चलिए तो लीनियर अपॉन लीनियर में आप आइए, इनसे मिलिए हमारे बंधु।
क्या हाल है बच्चों, क्या हाल है? सब कुछ एकदम बढ़िया। यार ये कन्वर्ट क्यों नहीं कर रहे हो सर? सुबह के टाइम पे ना बच्चे कन्वर्ट ही नहीं करते। हम लोग हमेशा कहते हैं ना भाई इसे उल्टा करो, इसे उल्टा करो, जो भी वन फाइव चल रहा है फाइव वन करो, वन थ्री चल रहा है थ्री वन करो, मतलब उल्टा कर ही नहीं पा रहे हैं सर।
क्या? अरे वाह वाह, बहुत बढ़िया। नहीं नहीं, अपने तरीके से बहुत बच्चा मेहनत कर रहा है। लेकिन अच्छा एक और बताओ, शानदार सेशन चल रहा है कि नहीं? सुबह से लेकर के शाम तक मजे से आपको यहाँ पर सारी चीजें सीखने को मिल रही है कि नहीं? एक बार सारे बच्चे जो भी जुड़े हुए हैं एक बार कमेंट करके जरूर बताएं। सुबह में मतलब रात होता है तो सोने के पहले पढ़ा के जाते हैं भाई साहब, सुबह उठते हैं आंख खुलती है तो सीधे यहीं पर नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग, मैं हूं शशांक राजपूत और आप सबका स्वागत है हमारे JEE Adda 247 पे।
सर सर कई कई बार तो ना इनके लिए मैं सुबह नौ बजे मतलब उठ के ऐसे भाग के आता हूँ भाई जल्दी से क्लास करो।
बाकी चीजें नहीं बतानी है कि कैसे भाग के आते हैं।
हाँ।
<laughs> चलिए महेश प्रजापति, धन्यवाद भाई, धन्यवाद भाई। He is really working hard for every one of you. तो uh, सारे मेहनत कर रहे हैं लोग, बिल्कुल मेहनत कर रहे हैं और यही वजह है मेहनत करने की। आपके लिए कहीं ना कहीं हमारी पूरी टीम जो है कोशिश कर रही है कि आप बेहतर कर सकें, आप इस बार एक रिजल्ट ला सकें और हम गौरवान्वित महसूस कर सकें अपने एफर्ट पे कि yes we did it and next time will do a little better. ठीक है, चलिए बिल्कुल बिल्कुल। ओपी मतलब, ओपी मतलब, चलिए तो लीनियर अपॉन लीनियर का मतलब क्या है? लीनियर अपॉन लीनियर का मतलब क्या है? तो आपके पास लीनियर अपॉन जब भी लीनियर रहेगा तो दो ही तरीके का ग्राफ बनेगी, या तो कंप्लीटली अपने पूरे डोमेन में या तो डिक्रीज कर रहा होगा या तो इंक्रीज कर रहा होगा, या तो डिक्रीज कर रहा होगा या तो इंक्रीज कर रहा होगा। ठीक है, बिल्कुल बच्चे, बिल्कुल बिल्कुल देख, हमें पूरा विश्वास है, हम इसीलिए दिन रात लगे हुए हैं। ऐसा नहीं कि हमें विश्वास नहीं है, डेफिनेटली आप देंगे, बस उस रिजल्ट में उस जो परिणाम है आपके इच्छा के अनुरूप हो सके, आपने जो सपना देखा था वो साकार हो सके। मतलब अगर आप चाह रहे हैं कि दस हजार रैंक आए वो आठ हजार पहुंच जाए, अगर आप चाह रहे हैं कि पंद्रह हजार रैंक आए वो दस हजार के अंदर आ जाए, अब चाह रहे पांच हजार है तो वो आपके चार हजार के अंदर पहुंच जाए। मतलब कहीं ना कहीं हमारी कोशिश से अगर आप दो चार कदम और सफलता के नजदीक जाते हैं तो हमारे लिए सौभाग्य की बात होगी, हमारे लिए सौभाग्य की बात होगी। ठीक है, ठीक है बेटा, चलिए तो लीनियर अपॉन लीनियर ग्राफ को देखते हैं। This is an important, this is an very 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 important graph. आप क्या करेंगे, यहां पर हम एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। I am not going to use application of derivative. हम क्या कहेंगे, y is equal to y is equal to y is equal to, एक एग्जाम्पल लेंगे, एग्जाम्पल लेंगे और एग्जाम्पल के जरिए समझेंगे। Two x plus three divided by two minus x, two x plus three two minus x, two x plus three two minus x. बताइए क्या हमने इसमें बताया था, आपको याद होगा एक दो दिन पहले भी बताया था। क्या बताया था हमने कि अगर ऐसा कुछ होता है, अगर ऐसा कुछ होता है इस तरीके से, ये आपका x हो गया, ये आपका y हो गया, ध्यान से समझना, ये आपका x हो गया, ये आपका y हो गया। तो आपको क्या करना है कि पहले ये जहां पर जीरो हो रहा है, ये कहां पर जीरो हो रहा है, x बराबर टू पर। X बराबर टू कहां पर होगा, यहां पर। एक लाइन खींच दो x बराबर टू, एक लाइन खींच दो x बराबर टू। जहां पर ये जीरो हो रहा है, सबसे पहले जहां पर ये जीरो हो रहा है वो x बराबर टू, उसका एक लाइन खींच दो। दूसरी बात, x के कोएफिशिएंट का रेशियो दो बटा माइनस एक, माइनस दो आएगा तो माइनस दो का एक लाइन खींच दो, y is equal to minus two. एक लाइन खींचना है x बराबर जहां पर ये जीरो हो रहा है, दूसरा लाइन खींचना है x x का कोएफिशिएंट वो y बराबर करके खींचना है, कितना बराबर, y बराबर, तो y बराबर माइनस टू। ये दो लाइन, ये ग्रीन वाला जो दो लाइन है एक्चुअली चार भागों में बांट दिया, चार भागों में बांट दिया। ये जो ये जो आपको दिख रहा है, ये कौन सा, ये जो व्हाइट वाला दिख रहा है उसको मत देखो, सिर्फ ग्रीन वाला को देखो। अच्छा, हम इंसान का क्या है बोल देंगे उसको मत देखो तो बार बार उसी पर नजर जाती है। जैसे नहीं लिखा रहता है दीवार पे कि मतलब समझ रहे हो, और वहीं पर सब पहुंचेगा, वहीं पर सब पहुंचेगा। वैसे ही हालत यहाँ पे है। मतलब इसको मत देखो तो आपको दो लाइन, दो लाइन ऐसा है तो चार भाग में बट गया, एक इधर एक इधर एक इधर एक इधर। तो ग्राफ जो होगा ना, इसमें इसमें होगा और नहीं तो इसमें इसमें होगा, मतलब अपोजिट में होगा, एक इसमें और एक इसमें, और नहीं तो एक इसमें और इसमें, इस तरीके से ग्राफ होगा। तो आप ग्रीन वाले को सिर्फ ध्यान देना, ग्रीन वाले लाइन को ध्यान देना। अब हम ग्राफ बताते हैं कि कैसा आएगा, कैसे आएगा और कैसा आएगा। ग्राफ बताते हैं कि कैसे आएगा और कैसा आएगा, ध्यान से देखना मेरे भाई। अपने मन से बताओ, x बराबर जीरो रखने से क्या आएगा। X बराबर जीरो रखोगे तो तीन बटा दो, थ्री बाई टू आएगा। X बराबर जीरो पे y बराबर, x बराबर जीरो यहाँ, y बराबर थ्री बाई टू यहां पर आएगा। अगर ये ग्राफ इस ग्रीन वाले के लिए, इस ग्रीन वाले के लिए, इस ग्रीन वाले के लिए यहां पर कट कर रहा है तो ग्राफ ऐसे करके ऐसे लेके चले जाओ, हाइपरबोला टाइप का ग्राफ। ये ऐसे टच नहीं करेगा, ऐसे जाता जाएगा ऊपर की ओर, ये इसके पैरेलल हो जाएगा। तो एक ग्राफ इसमें बना है तो इसके जस्ट अपोजिट एक ग्राफ का सेक्शन इस, उसी ग्राफ का पोर्शन, एक पोर्शन इसमें बनेगा। And this is your graph, this is your graph.
This is your graph. समझ में आई बात या नहीं आई? फटाफट एक बार कमेंट करके बताएंगे सारे लोग, हाँ या ना। और ये ग्राफ देख करके लग रहा है कंप्लीटली इंक्रीजिंग है, मतलब it will be either completely increasing, मतलब इसमें इसमें बनेगा तो इंक्रीजिंग और इसमें इसमें बनेगा तो डिक्रीजिंग। ग्राफ ऐसे जाएगा। इंक्रीजिंग का मतलब क्या है, जैसे जैसे आप राइट मूव कर रहे हैं, मतलब एक्स बढ़ रहा है, राइट मतलब एक्स बढ़ रहा है, वैसे वैसे ग्राफ क्या बोला ऊपर चढ़ रहा है, मतलब इनपुट बढ़ाने से आउटपुट बढ़ रहा है, तो उसको क्या कहते हैं, increasing. So this graph is increasing, this graph is increasing in the domain, in graph is increasing in its domain. हाँ या ना, हाँ या ना बताओ। ठीक है, ठीक है। तो आप इस, इस तरीके से, इस तरीके से इसको याद कर लो, ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस। हमने एक और ग्राफ का, एक और इसमें एग्जांपल ले लेते हैं, एक और एग्जांपल ले लेते हैं मेरे भाई, एक और एग्जांपल लेते हैं और इस एग्जांपल को आप बनाएंगे। y is equal to three minus five x upon two x plus one, y is equal to three minus five x upon two x plus one, आप बनाएंगे फटाफट, ठीक है। Y is equal to three minus five x upon two x plus one. तो क्या करना है, क्या करना है, x y, अब यहां पर आपको बनाना है, यहां पर आपको बनाना है किसका, अब आपको यहां पर बनाना है किसका, आ, सबसे पहले जहां पर ये जीरो है तो x बराबर माइनस हाफ, यहां पर जीरो रहा तो x बराबर माइनस हाफ, x बराबर माइनस हाफ का ग्राफ यहां पर होगा। दूसरा x का कोएफिशिएंट यहाँ माइनस पांच यहाँ दो, तो माइनस फाइव बाई टू, तो x y बराबर माइनस फाइव बाई टू कहीं यहाँ। एक ग्राफ हो गया x बराबर माइनस हाफ, एक ग्राफ हो गया y बराबर माइनस हाफ। ये दोनों लाइन का ग्राफ बनाने के बाद आपका जो इसका जो ग्राफ आएगा वो इसमें और इसमें आएगा, और नहीं तो इसमें इसमें आएगा। किस तरीके का, हाइपरबोला तरीके का। देखते हैं कैसे पता चलेगा। X बराबर जीरो रखो, तो जीरो पे तीन आएगा और जीरो पे वन आएगा, तीन बटा एक तीन आएगा, यानी एक्स एक्सिस x बराबर जीरो रखोगे, x बराबर जीरो रखोगे तो y बराबर तीन यहां पर आएगा। इसका मतलब ये ग्राफ कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं ग्राफ इस तरीके से जाना है, ग्राफ इस तरीके से जाना है। हाँ या ना बोलो मेरे भाई, बोलो मेरे भाई। उसमें जाएगा। अगर ग्राफ इसमें बना, इस लाइन के लिए इसमें बना, तो इसके अपोजिट इसमें बनेगा। तो आपका ग्राफ का पोर्शन, आपके ग्राफ का पोर्शन इसमें बनना है, आपके ग्राफ का पोर्शन इसमें बनना है, ऐसा कुछ, ऐसा कुछ। समझ में आया या नहीं आया?
समझ में आया तो ये, समझ में आया तो ये, फटाफट एवरीवन समझ में आया एकदम क्लियर? चमका या नहीं चमका? जो मैंने बताया वही चीज यहां पर चमका या नहीं चमका? चमका या नहीं चमका? ठीक है, अब आगे तो अब आपको क्या करना है, अब आपको क्या करना है कि आज के इस सेशन में हम यहीं पर सेशन को ज्यादा लंबा नहीं करेंगे ताकि ऐसा ना हो कि चीजें भूल जाए, दिमाग से निकल जाए। हम लोग बेसिक से स्टार्ट किए हैं तो बेसिक पे ही रहेंगे। ग्राफ से खेलने के लिए हमने डोमेन की बात समझने की कोशिश की, हमने इंटरसेप्ट की बात करने की कोशिश की कि एक्स एक्सिस को कहाँ कट कर रहा है, वाई एक्सिस को कहाँ कट कर रहा है, इसकी बात करने की कोशिश की। सिमेट्रिसिटी को थोड़ा बहुत समझा कि एक्स के जगह माइनस एक्स रखेंगे और कोई परिवर्तन नहीं आता है तो वाई के अबाउट सिमेट्रिकल है, वाई के जगह माइनस वाई रखेंगे और कोई परिवर्तन नहीं आता है तो एक्स के अबाउट सिमेट्रिकल है। अगर एक्स और वाई को इंटरचेंज करें कोई परिवर्तन नहीं आता है तो लाइन वाई बराबर एक्स के अबाउट सिमेट्रिकल है। ये छोटी छोटी बातें हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। आ, मुझे लगता है कि पहले क्लास के लिए इससे ज्यादा जरूरत नहीं है। ग्राफ चूंकि स्टार्ट किए हैं तो ग्राफ को पूरे हद तक ले जाएंगे तो ये मोनोटोनिसिटी का कितने अच्छे से इस्तेमाल होगा, कॉन्केविटी को कितने अच्छे स्तर से इस्तेमाल कर सकते हैं और स्पेशल ग्राफ्स किन किन ग्राफ्स को ध्यान में रख सकते हैं। जैसे यहां पर ये ग्राफ, यहां पर ये ग्राफ, जैसे ये ग्राफ है, इसको याद कर लेना है, इसको याद कर लेना है। X mod x plus mod y बराबर constant, mod x plus mod y बराबर कांस्टेंट। और सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे ये भी आपको याद कर लेना है, लाइन बटा लाइन, लीनियर सॉरी लीनियर बटा लीनियर, ये भी याद कर लेना है। अब सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो आपका है क्या, transformation of graph, transformation of graph, तो इसके बारे में भी सीखना है। तो इन सारी बातों की चर्चा हम लोग बाद में करेंगे और इसका एप्लीकेशन पार्ट, इसका एप्लीकेशन पार्ट मतलब क्वेश्चन इससे कैसे फ्रेम होता है, तो इसको अगले लेक्चर में देखेंगे। तो आज के लिए इतना ही। विशेष अगले क्लास में मुलाकात होगी, तब फिर बात होगी। सर शाम वाला सेशन होगा, बेशक होगा, क्यों नहीं होगा आदर्श। शाम को आठ बजे जरूर जुड़ें और जोड़ें, जुड़ें और जोड़ें। अगर अभी इवेंट नहीं दिख रहा है तो कोई बात नहीं है, दिख जाएगा कुछ देर में। आप जा करके वहां पर रिमाइंडर सेट कर लीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। पिछले दो दिनों से मैं लगातार आप लोगों से आ, मतलब रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि एक कोशिश, एक कदम हमारे लिए भी बढ़ाइए और उसमें हंड्रेड प्लस आज क्रॉस करना है। आज का टारगेट, मतलब टारगेट तो दो दिन से लिया हुआ है हम लोगों ने, टारगेट दो दिन से लिया हुआ है। तो एक बार जो भी बच्चे यहाँ पर जुड़े हुए हैं वो बताएं कि क्या आज का टारगेट ये पूरा हो जाएगा हंड्रेड प्लस। क्या चीज लाइव यहाँ पर कंकरेंट में देखना है, ये हमारा आज का टारगेट रहेगा। तो एवरीवन जो भी देख रहे हैं फटाफट लिखिए यस और नो, होगा या नहीं, ठीक है।
ठीक है, ये एक मिनट, दिख तो रहा है, यहाँ पे दिख तो रहा है, इसको जाकर के रिमाइंडर सेट कर लो, लाइक कर दो और शेयर कर दो अपने अपने ग्रुप में। बिल्कुल लाइक कर दो और शेयर कर दो अपने अपने ग्रुप में, सारे ग्रुप में आज यही दिखना चाहिए, सबका यही दिखना चाहिए। यहां पर दिख रहा है आपको, आठ बजे शाम आठ बजे मुलाकात होगी और हमसे बात होगी। और ये ये एक ऐसा सेशन होगा जिससे ना कि jee mains बल्कि जेई एडवांस भी कवर होगा, क्योंकि जेई मेन हो या जेई एडवांस हो, अगर आप डिफरेंशिएबिलिटी कंटिन्यूटी की बात करें तो थोड़ा बहुत ही फर्क रहता है। बहुत प्यारा सा टॉपिक है, लेकिन समझने के लिए टॉपिक ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये दिख जाएगा, ये जाकर के आप इसको ये कर लें, रिमाइंडर सेट कर लें, मुलाकात होगी फिर बात होगी। Thank you so much, have a great day and will see you, will meet at eight P M. Thank you.